सो वेलकम बैक गाइस, मेरा नाम है और आज के इस मेक नॉलेज फ्री कैंपेन में हम सीखेंगे कि स्विगी फूड एप्लीकेशन में आप किस प्रकार अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास एक सैमसंग एम थर्टी वन एस है, एक एंड्रॉयड पावर स्मार्टफोन है, इसलिए हमें प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाके हमें एप्लीकेशन को जो है वो सर्च कर इंस्टॉल करना है। यहाँ पे स्विगी एक फूड एप्लीकेशन है जिससे कि आप ऑनलाइन खाना मंगा सकते हैं, तो हम फिलहाल इसे इंस्टॉल कर रहे हैं। स्विगी एप्लीकेशन को किस प्रकार इस्तेमाल करते हैं, उससे किस प्रकार फूड ऑर्डर करते हैं, इन सब पे हमने काफ़ी एक्सटेंसिव ट्यूटोरियल्स बना रखा है। लेकिन आज इस फूड एप्लीकेशन में किस तरीके से आप अपना एक अकाउंट क्रिएट करते हैं उसको आइए देखते हैं। तो यहाँ पे फ़िलहाल जो एप्लीकेशन है उसे इंस्टॉल हो जाने दीजिए। एप्लीकेशन जो है वो इंस्टॉल हो चुका है, आइए इसे ओपन कर लेते हैं। कोई भी एप्लीकेशंस आजकल ऐप एक्सेस परमिशंस मांगते हैं और फिर उसमें आपको अकाउंट क्रिएट करना होता है। यहाँ पे डिवाइस लोकेशन जो है वो टर्न ऑफ है, इसको टर्न ऑन कर लेते हैं। और जैसे हम टर्न ऑन करते हैं तो एप्लीकेशन खुद से हमारा एड्रेस जो है वो कोशिश कर रहा है ढूंढने का। बिल्कुल सही पकड़ा है इसने और इसमें हम थोड़ा सा कंफर्म कर सकते हैं इस लोकेशन को, तो हमने कर दिया, या फिर हम लोकेशन मैनुअली भी एंटर कर सकते हैं। तो अगर हमें लोकेशन मैनुअली एंटर करना है तो हम अब यहाँ पे अपना सारा एड्रेस जो है वो दे देंगे, है ना, या फिर जो हमारा एड्रेस आया था उसी को हम यूज़ करते हैं। ठीक है, रही बात अकाउंट क्रिएशन क्या, तो इस तरीके से हमें ऐप इंटरफेस आता है। तो अभी हम अकाउंट में अगर जाते हैं तो हम देखेंगे कि कोई अकाउंट यहाँ पे दिखा नहीं रहा है, है ना। हम या फिर हम अकाउंट एग्जिस्टिंग अकाउंट से लॉगिन कर सकते हैं या फिर हम क्विकली एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। तो आइए यहाँ पे हमें लॉगिन बटन पे क्रिएट करना होगा और जिस भी नंबर से हमें अकाउंट क्रिएट करना है हम उस नंबर को दे देंगे। फिर कंटिन्यू करेंगे तो हमें एक ओ टी पी आ जाएगा। तो अभी हमें पूछा जा रहा है कि हमें कौन सा ईमेल एड्रेस एसोसिएट करवाना है हमें इसके साथ और क्या नाम रहेगा अकाउंट के लिए, और साइन अप कर देता हूँ मैं। तो एक ओटीपी थोड़ी देर में आने वाला है, तो ओटीपी आने के बाद सेल्फ डिटेक्ट हो जाना चाहिए। So we are waiting, so allow करते हैं मैसेज रीडिंग। तो ये देख सकते हैं आप ओटीपी आया और ओटीपी लॉगिन हो चुका है। तो ये सारा चीज़ अब हमारा एक अकाउंट बन चुका है। अब हम नॉर्मली स्विगी में जैसे हम फूड ऑर्डर करते हैं हम ऑर्डर कर सकते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि स्विगी में एक बेसिकली आप फूड, ग्रॉसरी या एसेंशियल्स ऑर्डर कर सकते हैं। आज मान के चलिए कि मुझे कुछ यहाँ से ऑर्डर कराना है, जैसे के एस बेकरी से अगर कुछ ऑर्डर कराना है तो मैं के एस बेकरी को सिलेक्ट करूँगा और फिर आइटम को ऐड करूँगा और फिर ऐड आइटम, और जैसे कि ये मेरे कार्ड में चला गया। तो एक बार कार्ड में चले जाता है तो उसके बाद हम इसमें अगर हमारे पास कोई कूपन है तो हम लगा सकते हैं। हमें अपना एड्रेस देना होगा, एड्रेस देने के बाद हम प्रोसीड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा एड्रेस तो इन्होंने ले ही लिया, लेकिन फ्लैट नंबर हमें देना होता है। आ, तो कोई एक लैंडमार्क, Home, save and proceed. So proceed to pay. तो आप इस तरीके से प्रोसीड टू पे करके और फिर लाइक you know item जो है वो ऑर्डर कर सकते हैं। इसमें हालांकि हमने काफ़ी एक्सटेंसिव ट्यूटोरियल बना रखा है कि किस तरीके से आप आइटम लेते हैं, पे करते हैं, आप सारा कुछ देख सकते हैं। तो मैं बस आज एक तरीके से आपको ये एप्लीकेशन में कैसे आप अकाउंट क्रिएट करते हैं वो दिखा रहा था। नहीं तो अगर आप एप्लीकेशन कैसे इस्तेमाल करना है उस पर अगर आप देखना चाहते हैं उस पर हमने अलग ट्यूटोरियल बना रखा है। आप रेस्टोरेंट्स चेक कर सकते हैं, रेस्टोरेंट्स में उसके लिस्टिंग्स रहते हैं आइटम की, जो भी आइटम आपको चाहिए आप उस आइटम को ऐड अगर करते हैं तो कोई पुराने आइटम जो दूसरे रेस्टोरेंट के वो डिस्कार्ड हो जाता है। अगर आप नहीं करना चाहते तो आप उसको नहीं करोगे, मतलब डिस्कार्ड नहीं करोगे। और फिर आप ने <laughs> अच्छा यहाँ पे कार्ट में ऐड नहीं हुआ था ये, तो इसको माइनस कर देते हैं, एक आइटम ऐड करते हैं, व्यू कार्ट। तो आप देख सकते हैं कि कार्ट में इस तरीके से ऐड होता है। फिर अपना delivery and other things. So उम्मीद करता हूँ कि आपको इस ट्यूटोरियल से स्विगी में किस तरीके से अकाउंट क्रिएट करते हैं और हल्का सा कि स्विगी क्या है आखिरकार, उसमें किस तरीके से फूड ऑर्डर किया जाता है, वो आपने थोड़ा बहुत देखा। तो अगर आपको हमारी ट्यूटोरियल पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाए रखें नोटिफिकेशंस के लिए, और ज़रूर अपने दोस्तों के साथ, परिवार वालों के साथ ज़रूर शेयर करें, जिससे कि वो भी इस एप्लीकेशन के माध्यम से एक अकाउंट क्रिएट करके अपना डिलीवरी अपडेट करके और जैसे जो भी रेस्टोरेंट पसंद आए उस रेस्टोरेंट के आइटम को सिलेक्ट करते हुए, कार्ट में ऐड करते हुए, डिलीवरी सिलेक्ट करते हुए और फिर पेमेंट करते हुए उस आइटम को ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आइटम ऑर्डर करना, डिलीवरी सिलेक्ट करना, वो सारी चीज़ों पे आपको ट्यूटोरियल चाहिए तो प्लीज़ एंड स्क्रीन ज़रूर देखना। आज के लिए बस इतना ही। मैं अमलान फिर आऊँगा अगले ट्यूटोरियल में, आपसे ज़रूर मुलाकात होगी।